नमस्कार दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो गार्डनिंग पर नहीं है, वो मैं आपको अपना कुछ एक्सपीरियंस बता रही हूँ। मेरे घर में भी Corona पेशेंट हैं और मैं उनका मतलब किस तरीके से मैं उनकी देखभाल कर रही हूँ। देखिए, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, पर यह है कि मैं घर में किस तरीके से देखभाल कर रही हूँ, क्या-क्या चीज़ें उनको दे रही हूँ, मैं आपको उसके बारे में अपना कुछ एक्सपीरियंस दे दूँगी, जिससे हो सकता है आप लोगों को थोड़ी सी भी हेल्प मिल जाए। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ना, जिनको मेरे घर में है Covid पेशेंट हैं जो मेरे घर में, वो अभी ज़्यादा नहीं है, मतलब एजेड नहीं है, ट्वेंटी फोर इयर्स के ही हैं। तो इसलिए एज फैक्टर जो है वो है कि कोई ऐसी मतलब एज वाला वो नहीं है कि बहुत एजेड हो। तो सबसे बड़ी बात तो यही है। तो देखिए मैं क्या कर रही हूँ, मैं आपको वो बता देती हूँ। उनको जो है सेवनटीन अप्रैल को उनका जो रिपोर्ट आया था, सेवनटीन अप्रैल में उनका Covid मतलब पॉजिटिव आया था। तो आज हो गया इक्कीस तारीख और काफ़ी इम्प्रूवमेंट है उनकी हेल्थ में। और सबसे पहले तो हम लोगों ने, देखिए मैं आपको बताऊंगी, आप लोग भी मेरे से बोल रहे थे मैम आपकी आवाज़ कैसी लग रही है, तो उसके पहले क्या था, मेरे को करीब वन वीक तक बहुत ज़्यादा फीवर ईवर था। फीवर था मतलब एक सौ, हंड्रेड, हंड्रेड के आसपास, इससे ज़्यादा हाई बिल्कुल नहीं था, बट ये था हाई हंड्रेड हंड्रेड। और थोड़ा बहुत गले में खराश शराश, आप लोग पूछ भी रहे थे कि मैम आपकी आवाज़ को क्या हुआ है, थोड़ा सा सांस लेने में भी भारीपन लग रहा था। तो मेरा जो रिपोर्ट आया वो तो पॉजिटिव नहीं आया, वो तो निगेटिव आया। तो उनको मैंने सबसे, हम लोगों ने सबसे पहले अलग रूम में कर दिया, और रूम में करने के बाद उनका एकदम बिल्कुल समझिए उनका सब कुछ अलग एकदम। और उनको सुबह शाम मतलब दिन, दिन में कई बार उन्होंने स्टीम लिया। इसमें जो सबसे ज़्यादा जो काम कर रहा है वो स्टीम लेना, भाप लेना। आपको भाप लेना है, जिसको भी बीमारी हो ना, इस तरह से प्रॉब्लम हो, वो भाप ले। और वो जो कलौंजी होती है ना, जिसको कि मंगरेल बोलते हैं, कलौंजी, ब्लैक कलर के सीड्स होते हैं, उसको पानी में डाल करके और उससे भाप लें। और दिन भर में दो चम्मच करीब dalchini powder, dalchini powder ठीक है ना, सिनेमन पाउडर, जिससे हम लोग देखिए अपने गार्डन में कीड़े वीड़े मारने की में काम में लेते हैं, बट वो कीड़े मारने के नहीं, हमारे किचन में मसालों में मिल जाएगी। उसके पाउडर को दो चम्मच सुबह शाम ऐसे करके वो दे रही हूँ मैं। तीसरी चीज़ ये है कि गुनगुना पानी पीना है, वो पी रहे हैं बिल्कुल, बहुत इस समय बहुत रिलीफ है उनको। और इसके अलावा है हल्दी वाला दूध, कच्ची हल्दी का दूध रात में सोने से पहले मैं दे रही हूँ और सुबह मतलब एक बार दिन में दे रही हूँ। बाकी बहुत हैवी कोई खाना बहुत हैवी नहीं दीजिए, लाइट खाते पीते रहें, कोई दिक्कत नहीं है, खाते रहेंगे तो अच्छा रहेगा, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं बहुत ज़्यादा। लेकिन बहुत वैसा कोई खाना नहीं दीजिए जिसको डाइजेस्ट करने में दिक्कत हो, ज़्यादा पेट को वो है काम करना पड़े। और इसके अलावा जो है दोस्तों काढ़ा, काढ़ा भी जो है दिन भर में मैं दो बार दे रही हूँ। तो काढ़ा जो बना रही हूँ ना वो अपना तुलसी है, जैसे देखिए इस टाइम गर्मी बहुत है तो बहुत ज़्यादा गर्म गर्म उसमें बहुत ज़्यादा मत दे दीजिए। जैसे अगर हल्दी, मैं प्रैक्टिकल चीज़ें आपको बता रही हूँ और मैं बता रही हूँ वो बिल्कुल अब एकदम ठीक हो गए हैं, वो तो बल्कि बोल भी रहे हैं कि मैं अब आप लोगों के सबके साथ में रहूँ। लेकिन अभी हम लोग नहीं ऐसे करेंगे जब तक कि एक बार दोबारा से टेस्ट नहीं हो जाता है। और तो जो काढ़ा बनाई है ना तो तुलसी है उसमें और वो तेज पत्ता है और दालचीनी है, ये सब चीज़ें हल्दी वल्दी डाल के दे दीजिए। तो बनाइए अपना अच्छे से। और जैसे मैं जब काढ़ा बनाती हूँ तो मैं हल्दी या तो फिर या तो हल्दी डालती हूँ या फिर मैं अदरक डालती हूँ, क्योंकि दोनों ही बहुत गर्म हो जाते हैं तो दोनों में से एक चीज़ डालती हूँ। इस तरीके से करके अपना घर में काढ़ा बना के दो बार दिन भर में काढ़ा दीजिए। और ये देखिए ये गिलोय है, ये तो खैर यहाँ पे एक पतली सी स्टिक वो थी तो मैंने लगा रखी है, तो मैंने नीचे बालकनी में लगाई हुई है। मेरे पास गिलोय भी है, तो गिलोय की जो ये डंडी होती है ना, ये स्टेम होती है, इस इसको ये खैर इम्यूनिटी बढ़ाने में काम आती है। इसके भी स्टिक्स को आप इसका भी काढ़ा बना के दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत आराम दे रही हैं। अब एक चीज़ का बस ध्यान हमको सबसे ज़्यादा रखना होता है कि जो ऑक्सीजन लेवल है वो कम नहीं होना चाहिए। तो हम हम लोगों ने एक ऑक्सीमीटर ख़रीदा हुआ है, इतना सा ख़रीदा है। इस टाइम दोस्तों आप जान ही रहे हैं कोई चीज़ एक तो जल्दी मिल नहीं रही है, मिल रही रही है तो बहुत हाई रेट पे मिल रही है। तो फिर भी क्या कर, मजबूरी है, घर में रहना है, हमको अगर ट्रीटमेंट करना है तो मैं हम लोगों ने वो ख़रीदा है, इतना सा है, इतना सा रहता है, आपको ऑक्सीजन लेवल आपको पता चल जाएगा। तो जो ऑक्सीजन लेवल है वो मतलब ये रहता है कि 95 से ऊपर रहना चाहिए, तो एकदम कोई दिक्कत नहीं है। तो वो हम बराबर चेक करते रहते हैं। और इसके अलावा दोस्तों प्राणायाम बहुत कारगर है, अनुलोम विलोम आप सब हम जानते ही हैं कि अनुलोम विलोम से हमारी ब्रीदिंग पावर जो है वो अच्छी होती है। और ये सारे और भी जितने भी हैं आप अच्छे अच्छे वीडियोस देख सकते हैं प्राणायाम पे, तो उससे भी आपको बहुत सारा फ़ायदा होगा। और दोस्तों अपना बिल्कुल एक चीज़ सबसे ज़रूरी है, आप पॉजिटिव एटीट्यूड रखिए, एकदम मन को शांत रखिए, तो देखिएगा बिल्कुल कोई Corona हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। और ना बताऊँ आपको, अब तो हम लोगों के पास इतनी सारी सुविधाएं हो गई हैं, फ़ोन फ़ोन से वीडियो कॉल हम कर सकते हैं अपने घर में भी। उनके साथ टच में रहिए, जो जैसे हम लोगों ने अलग कमरे में कर ज़रूर दिया है, पर हम लोग एक दूसरे से वीडियो कॉल करके बात करते रहते हैं, हँसी खुशी का माहौल बना के रखते हैं। तो बस ठीक है, और मैं भी ठीक हूँ, आप लोग बिल्कुल मेरी चिंता मत करिएगा। बस ये कि थोड़ा सा प्लांट्स का देखभाल नहीं कर पा रही हूँ। और एक चीज़ और करी है मैंने, एकदम मुझे ध्यान आई, पता है मैंने क्या किया है, मैंने ना जितने भी मेरे वो सेंसेवेरिया स्नेक प्लांट्स हैं ना, जितने भी सेंसे बहुत सारे हैं ना, तो सारे ग्राउंड फ्लोर पे, तो <laughs> मैंने उनको सबको उठा, सबको क्या कर रहा है ना कि पेशेंट के रूम के अंदर सब प्लांट को रख दिया है, क्योंकि वो ट्वेंटी फोर आवर्स जो है ऑक्सीजन देने वाला प्लांट है, स्नेक प्लांट। तो वही मुझे लगा कि मैं आप लोगों को सबको बताती हूँ, तो कम से कम क्यों ना मैं खुद से उसको रखूँ, और मैंने उसको रखा हुआ है, काफ़ी बड़े बड़े प्लांट उठा के रूम के अंदर रख दिए हैं। तो मैंने ये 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 कुछ कही हैं, और भी मुझे कुछ याद आएगा तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और ठीक लगा हो तो वीडियो तो लाइक करिएगा, नहीं लगा कोई बात नहीं। बस मेरा आज, आज वीडियो बनाने का मकसद इतना था कि मेरे एक्सपीरियंस से कुछ भी थोड़ा सा भी आपको फ़ायदा हो जाए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और आज पता है क्या हुआ, मेरे यहाँ हाँ, हाँ, वो हवा हवा चल रही खूब, मेरे प्लांट की तो ऐसी आफत हो गई है बेचारे। पता है क्या हुआ, ये सारा नेट वेट टूट गई, रस्सी टूट गई, और ये देखिए ये कैसा जैसे दब्बू जैसा हो गया है, बिल्कुल दबा दबा सा हो गया है। ठीक है, कोई बात नहीं, सब सही हो जाएँगे। चलिए, खूब गिलोय लगाई है मैंने तो भैया इस महामारी में बहुत सारे, मेरी तो सोच ही बदल डाली है। मैं तो बहुत सारे प्लांट को ऐसे ऐसे प्लांट लगाऊँगी जो बिल्कुल काम में आए। चलिए ठीक है, आपको अगर कुछ पूछना हो तो मुझसे पूछ लीजिएगा। Bye, thank you.